तो पहले तो मुझे ऐसा लगता था अरे कुछ नहीं है, CGL बहुत ईजी है, हो जाएगा, क्योंकि मैथ्स मेरी अच्छी थी यार, इतना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं 200 में से 200 कर लूँगा। मैंने घर पर रहकर तैयारी की है और मेरा मुखर्जी नगर ना जाने का रीज़न ये था कि मेरे पापा की तबीयत उस टाइम पे ख़राब हो गई थी, तो मैं घर को छोड़ के नहीं जा सकता था। सबसे बड़ा घर में मैं ही था। वो ना करके आप प्रीवियस ईयर को मल्टीपल टाइम रिवीजन करिए। दूसरा, मॉक बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी किसी भी Exam के लिए, तो वो मॉक को जितना हो सके आप उतने टाइम लगाइए उसको। मेरे को यूनिफॉर्म चाहिए थी तो इसीलिए मैंने एक्साइज लिया, वरना मेरे को DA भी मिल रहा था और भी मिल रहे थे, पर मेरे को एक्साइज चाहिए था। तो और 19 में भी मेरे साथ यही हुआ कि एंड में 10 मिनट में मेरे को नर्वस हो गया मैं। तो आप ये सोचिए, मैंने 100 से ज़्यादा मॉक लाए, तो उसके बाद भी मैं एंड के 10 मिनट में नर्वस हो गया। मैं स्कोर और अच्छा कर सकता था, वो ना हो पाया।
हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Motivation Factory के शानदार प्लेटफॉर्म पर। बहुत सारे SSC CGL toppers के हमने इंटरव्यू कर लिए हैं, लेकिन आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हमारे साथ योगेश भाई मौजूद हैं। योगेश भाई की बात करें तो इन्होंने सब इंस्पेक्टर और फोर्स में सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पर थे। सब इंस्पेक्टर की पोस्ट को छोड़कर SSC CGL में आए और एक्साइज इंस्पेक्टर की पोस्ट ली है। और इन्होंने SSC CPO, CHSL और भी SSC के कुछ एग्जाम्स क्लियर कर रखे हैं, NDA, CDS इनको भी क्वालिफाई कर रखा है कई बार, SSB देने नहीं जा पाए कुछ कारणवश। तो इनकी जर्नी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और बहुत सारे एस्पिरेंट्स अलग अलग फील्ड के Exam देते हैं, तो उनको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सिर्फ SSC पे फोकस ना करते हुए बहुत सारे एस्पिरेंट SSC के भी डिफरेंट डिफरेंट जो Exam होते हैं वो भी देते हैं, कोई PCS का भी ट्राई करता है। तो उनके लिए एक जो एक्सपीरियंस बंदा होता है उसको पता है उसकी जर्नी में उसने अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट Exam दिए हैं, तो वो बहुत कुछ आपको बता सकता है। तो उस लिहाज से वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी CGL पर तो हम फोकस कर ही रहे हैं, आप लगातार देख रहे हो। हमने दूसरा चैनल भी क्रिएट किया है ssc cgl motivationfactory, वहाँ पर भी SSC CGL के जो टॉपर्स होते हैं उनकी डिटेल स्ट्रेटजी हम शेयर करते हैं। योगेश भाई की भी कुछ दिन बाद वहाँ पे डिटेल स्ट्रेटजी आपको देखने को मिल जाएगी, तो उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों आज का वीडियो स्पॉन्सर किया है ओलिव बोर्ड ने। ओलिव बोर्ड जैसा कि आप जानते हो इंडिया का सबसे बड़ा जाने माने टेस्ट प्रिपरेशन प्लेटफॉर्म में से एक है। ओलिव बोर्ड पे SSC preparation के लिए आपको मिलेंगे Exam वाइज कोर्सेज, वो भी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। इसके अलावा 600 से ज़्यादा mock test, sectional test, GK notes, typing test and other preparation material. इसके अलावा हर शनिवार और रविवार को Oliveboard free all India live mock test भी कंडक्ट करवाता है। तो आज ही ओलिव बोर्ड ऐप डाउनलोड करिए और अपनी SSC preparation को नेक्स्ट लेवल पर ले जाइए।
तो योगेश भाई बहुत बहुत स्वागत है आपका Motivation Factory पर, और thank you so much कि आपने हमें अपना कीमती समय दिया। और योगेश भाई आप शुरुआत में थोड़ा अपना बेसिक इंट्रोडक्शन दे दीजिए।
जी, मेरा नाम yogesh verma है और मैं आगरा से बिलोंग करता हूँ और वर्तमान में अभी मैं एक्साइज इंस्पेक्टर हूँ।
ओके, आप आगरा से आते हो, राइट? तो आपने तैयारी कहाँ पे शुरुआत करी, तैयारी की शुरुआत कहाँ से आपकी हुई? आगरा में रह के करी या फिर कहीं आप मुखर्जी नगर दिल्ली में या फिर कहाँ पे गए थे?
जी, मैंने अब सेल्फ स्टडी की है और मैं आपको बता दूं, मेरी स्कूलिंग आगरा से ही हुई है और मेरी ग्रेजुएशन भी आगरा कॉलेज से हुई है। BSc की है मैंने ग्रेजुएशन में।
मैंने घर पर रहकर तैयारी की है और मेरा मुखर्जी नगर ना जाने का रीज़न ये था कि मेरे पापा की तबीयत उस टाइम पे ख़राब हो गई थी, तो मैं घर को छोड़ के नहीं जा सकता था। सबसे बड़ा घर में मैं ही था, तो मेरे ऊपर रेस्पॉन्सिबिलिटी होने के कारण मैंने घर से रह के ही तैयारी की थी। उस ड्यूरेशन में मैंने काफ़ी Exam दिए थे।
कौन से कौन से Exam अभी तक आपने दे रखे हैं और कौन से कौन से Exam में आपका क्लियर हुआ है, इसको थोड़ा डिटेल में बताइए, या फिर जो भी Exam आपने दिए हैं उनमें नहीं हुआ है वो Exam भी थोड़ा बताओ, कहाँ से आपकी ये जर्नी स्टार्ट हुई।
मैंने यूपीएससी का सबसे पहले जो Exam दिया था वो NDA दिया था, क्योंकि मेरा डिफेंस में थोड़ा रुचि थी, आप कैसे मान लीजिए उसकी तरफ थोड़ा थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्ट होता था मैं। तो NDA से मेरा स्टार्ट हुआ, वो मेरा क्लियर हुआ, लेकिन कुछ कारणवश मेरे फैमिली इशूज़ की वजह से मैं NDA का एसएसबी नहीं देने जा पाया, जो मेरा इलाहाबाद पड़ा था। उसके बाद फिर मेरी एसएससी के बारे में पता चला मुझे कुछ लोगों से, अपने फ्रेंड से ही सर्कल में, जब मैं कॉलेज में था तो पता चला income tax department, excise department, ये तो मुझे सुनने में आया कि इस पर इंस्पेक्टर वगैरह की पोस्ट पे जाते हैं। तो मैंने वहाँ से थोड़ा इंस्पिरेशन मिलके मैंने एसएससी की तैयारी जर्नी स्टार्ट की। तो मैंने CHSL starting में नहीं दिया था कि मुझे लगता था कि मैं डायरेक्ट CGL ही दूंगा। तो फिर CGL के साथ साथ मुझे पता लगा CPO जो डिफेंस में जा सकते हैं। मेरा जैसे मैंने आपको बताया मेरा थोड़ा इंटरेस्ट था डिफेंस के प्रति, तो मैं CPO की तरफ थोड़ा अट्रैक्ट हुआ, वो मैंने Exam दिया, वो क्वालिफाई भी हुआ मेरा। लेकिन मैं 2017 में थोड़ा मेडिकल इश्यूज़ और फैमिली इश्यूज़ मैंने जो आपको बताए थे उसकी वजह से मैं वहाँ मेडिकल देने नहीं जा पाया। फिर 18 मैंने दिया, 18 के थ्रू मैं CPO में शायद 400 या 350 के आसपास में रैंक याद नहीं है, वो मेरी ऑल ओवर इंडिया रैंक आई थी और मेरे को सशस्त्र सीमा बल मिला था। तो वहाँ मैं सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पर सेलेक्ट हुआ था। और फिर एसएससी की जर्नी उसी ड्यूरेशन में चल रही थी। मैं 17 में क्लियर नहीं कर पाया था, फाइनल आउट मतलब फाइनल कट ऑफ पे आउट हो गया था। और उसमें 2018 में भी मैं फाइनल मेरिट में आउट हुआ था और 19 में मुझे एक्साइज इंस्पेक्टर पोस्ट मिली, जैसा कि आपको पता ही है।
आप जो सब इंस्पेक्टर की जो पोस्ट आपको मिली फोर्स में, सशस्त्र सीमा बल में, तो उसको छोड़ने का क्या रीज़न रहा, कैसा वहाँ का एक्सपीरियंस रहा आपका?
देखिए, पहला एक मैं ये कहूँगा कि पहला रीज़न तो यही है कि एक तो हायर ग्रेड पे मैं आ रहा था, 4200 ग्रेड पे था और यहाँ 4600 ग्रेड पे है। हालांकि वहाँ प्रमोशन बहुत अच्छे हैं as compare to excise department, but वहाँ all over India frequent transfer रहते हैं। आपको बेस कहीं भी आप हों, जैसे कि आपकी पोस्टिंग बिहार में है लेकिन फिर भी आप जम्मू कश्मीर भी भेजे जा सकते हैं, अरुणाचल प्रदेश भी भेजे जा सकते हैं, इलेक्शन में ड्यूटी लगती है तो वहाँ कंपनी में भी जा सकते हैं। आप एक सिक्योरिटी एजेंसी के रूप में काम कर रहे हैं तो आपके ऊपर पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है इलेक्शन वगैरह में या जम्मू कश्मीर वगैरह कहीं भी जाते हैं तो वहाँ पे आप एक फैमिली को टाइम या अपना स्टेबल लाइफ नहीं जी सकते हैं। सबसे मेन रीज़न तो ये है। दूसरा रीज़न मेरा ये था, जैसे मैंने आपको बताया फैमिली को टाइम नहीं दे पाऊँगा क्योंकि सबसे बड़ा मैं ही था और मेरे पापा जो हैं उनकी थोड़ी तबीयत ख़राब रहती है, तो दूसरा रीज़न ये था। और मैं समझता हूँ CGL से जो मुझे डिपार्टमेंट मिला था एक्साइज, वो काफ़ी एक्सपोजर मेरे को मिलेगा वहाँ काम करने का, और जो इंटरेस्ट है मतलब और कहीं नहीं मिल पाएगा इतना मुझे। और एक डिफेंस की लाइफ मैंने जी भी ली, तो मेरा जो इंटरेस्ट था वो भी पूरा हो गया कि हाँ मैं एक डिफेंस की पूरी एक साल वहाँ जॉब करके आया हूँ, तो मेरे को पूरा उसका पता है कैसे कैसे क्या काम होता है वहाँ पर, कैसे हमारी सिक्योरिटी एजेंसी है वो काम करती हैं बॉर्डर पर, और किस तरीके से हम स्मगलिंग वगैरह जो इन्फिल्ट्रेशन होता है वो सब होता है, वो सब मेरे को पूरा पूरा बेसिक आइडिया है।
और ये आपने पोस्ट जब यहाँ पे आपका सिलेक्शन हो गया उसके बाद आपने छोड़ा वहाँ?
जी हाँ, सिलेक्शन होने के बाद मैंने वेट किया जो अपॉइंटमेंट लेटर मिलने का, उसके बाद मैंने वहाँ से रिज़ाइन किया।
ओके, अभी आपकी जैसे लास्ट अटेम्प्ट जो आपने CGL 19 से आपका सिलेक्शन हुआ उसकी बात करें तो उसमें आपने तैयारी कैसे करी? जैसे आप तो वहाँ पे जॉब चल रही थी आपकी, तो कैसे तैयारी को मैनेज किया आपने?
जी, जो मेंस था वो मेरा हो गया था शायद उससे पहले, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के इशू आ रहा था, तो वो वहाँ पर डॉक्यूमेंट सबमिट कर लेते हैं ताकि हम छोड़े ना, मतलब जाए ना, कि ऐसा होता है ना कि फोर्स में चले जाते हैं। जैसे मैं अपना बता रहा हूँ, मेरा 10 साल का 10 ईयर्स का वहाँ बॉन्ड था। अगर मैं 10 साल से पहले छोड़ता हूँ तो मेरे को जो ट्रेनिंग कॉस्ट या फिर 3 मंथ सैलरी जो भी हायर होगा वो पे करना पड़ेगा, तभी मैं छोड़ सकता हूँ। और डॉक्यूमेंट 2 साल के लिए सबमिट कर लिए जाते हैं, उससे पहले नहीं दिए जाएंगे जब तक आपको कोई एमरजेंसी सिचुएशन ना हो जो डॉक्यूमेंट के बिना नहीं हो सकती है तभी। तो मैंने कमांडेंट को 2-3 बार एप्लीकेशन लिखी थी, उसके बाद मेरे को डॉक्यूमेंट मिले थे कि सर मेरा ये ये इशू है, मेरे को इसके मैं हायर ग्रेड पे जा रहा हूँ और इसके लिए मुझे डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, तब मेरे को वहाँ से डॉक्यूमेंट मिले थे। उसके बाद मैंने वो अपना जो फॉर्मेलिटी, यहाँ का अपॉइंटमेंट लेटर आने के बाद जो फॉर्मेलिटी दी, पैसे भरना और यहाँ DIG से सैंक्शन लेना, वो सब मैंने पूरा करवा के तब उसके बाद मैंने वहाँ से रिलीव करके यहाँ एक्साइज डिपार्टमेंट ज्वाइन किया।
आपने काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम दिए, CPO, CHSL और काफ़ी जैसे NDA, ये सारे एग्जाम दिए। अब जैसे कोई एस्पिरेंट तैयारी करता है तो उसका एक फोकस होता है CGL या CPO, उसका सिलेबस खत्म करने में उसकी हालत ख़राब हो जाती है। आपने इतने डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम दिए हैं तो इनका सिलेबस क्या सेम होता है, कैसे आपने ये सारी चीज़ मैनेज कैसे करी?
देखिए, मेरा बैकग्राउंड जो रहा वो मैथ्स से था, तो मैथ्स में मुझे इतनी प्रॉब्लम नहीं आती थी। और दूसरा ये था NDA 12th basis का, वहाँ साइंटिफिक चीज़ें मतलब टेक्निकल चीज़ें वो मैथ्स आने लग जाती है, जैसे कि आप अलजेब्रा हुआ और ये मैट्रिसेस हुए, डिटरमाइनर हुए, ये सब 12th का सिलेबस है। तो वहाँ तो हम 12th से निकले ही थे, तो पूरा पूरा हमें पूरा याद ही था। बस जो मेन हमारा फोकस था वो था इंग्लिश और GS, जो मेन होता है। यूपीएससी की GS आप जानते हैं थोड़ी टफ होती है, तो उसके लिए मैंने NCERT को फॉलो किया और मैंने लास्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे कि यूपीएससी किस तरीके से क्वेश्चन पूछ रहा है NDA के, क्योंकि मैंने उससे पहले जो एग्जाम दिया था 12th में था, तो उसको मैं क्वालिफाई नहीं कर पाया था। उसका मेन रीज़न जो फाइनल रिजल्ट आता है उसके बाद जो मार्क्स आते हैं, तो उसमें मैंने देखा कि मैं GS में फेल था, बाकी मैथ्स में मैं और जो पास था। तो मैंने देखा कि GS में कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, तो मैंने क्या किया, अपना GS को ना फोकस करके, क्योंकि मेरा साइंस बैकग्राउंड था तो मैं GS में मेरा इतना स्ट्रांग नहीं था, तो मैंने अपने साइंस का जो था मेरा फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, ये मैंने पूरा कंप्लीट करके मैंने उन्हीं क्वेश्चन को टच किया जो मैं 100% श्योरिटी के साथ कह सकता था ठीक है। और वहाँ यूपीएससी में आपको पता है 900 में से सिर्फ 400 NDA में ले आते हैं, तो इतने में कट ऑफ क्लियर हो जाती है। तो मैंने वही अपना टारगेट रखा 450 और 500 के आसपास ले आऊँ, तो इतने मेरा NDA निकला। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया फैमिली कुछ इशूज़ मेरे काफ़ी लंबे चले मतलब, तो उसकी वजह से मैं SSB देने नहीं जा पाया था NDA का।
आप इतना अच्छा एग्जाम आपने Crack किया, काफ़ी सारे बच्चे स्ट्रगल करते हैं उस फेज़ में, उसके बाद आप SSB देने नहीं जा पा रहे हैं किसी कारणवश, तो उस फेज़ को कैसे आपने हैंडल किया? ज़रूर आपको बहुत बुरा लगा होगा और स्ट्रेस भी होगा कि क्या है, क्या हो गया, मैंने इतनी मेहनत करी, तो उस फेज़ के बारे में थोड़ा बताइए कैसे आपने वो टैकल किया।
जी मेरी फैमिली तो बहुत ही ज़्यादा मेरे को फोर्स कर रही थी कि यार कैसे भी परिस्थिति हो चला जा, मतलब मेरे पापा तो अभी भी दुखी होते हैं कि तू एक बार भी SSB देने नहीं गया, इतना बार आया। तो वो सिचुएशन थोड़ा लगता था कि हाँ मेरे को फोर्स में जाना है। उस टाइम पे तो था भी मेरे अंदर वो जुनून कि मुझे फोर्स में जाना है, लेकिन वो टाइम लगता था कि यार पता नहीं मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, कोई नहीं मैं कुछ और करूँगा। तो वो टाइम ऐसे ही निकला कि अब क्या बताऊँ, वो फीलिंग मैं शेयर नहीं कर सकता आपके साथ जो था कि मतलब जाना भी है और नहीं भी जा पा रहा, वो सिचुएशन बहुत ज़्यादा डिलेमा में डाल देती है अपने आप को, तो वो था।
ओके, अभी CGL की आपकी जर्नी पे आते हैं। CGL की आपने सीरियस प्रिपरेशन कब से स्टार्ट करी और कैसे शुरुआत CGL की आपने करी? जैसे सब्जेक्ट वाइज अगर बात करी जाए तो कैसे आप पढ़ते थे, कितने घंटे पढ़ते थे, जैसे GK, GS और मैथ, इंग्लिश या डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट कैसे आप तैयार करते थे, उसको थोड़ा और डिटेल में आप शेयर करिए।
देखिए जब मैंने ग्रेजुएशन मेरी कंप्लीट 2016 में, तो मैंने 17 पहला अटैम्प्ट दिया। तो पहले तो मुझे ऐसा लगता था अरे कुछ नहीं है CGL बहुत ईजी है हो जाएगा, क्योंकि मैथ्स मेरी अच्छी थी यार, इतना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं 200 में से 200 कर लूँगा, अरे कोई नहीं है। तो वो नहीं हो पाता है। जब एक्चुअल Exam देने में गया, मेरी इतनी प्रिपरेशन भी नहीं थी, लेकिन जब मेरा प्री निकला, मेरा बॉर्डर पर ही क्लियर हुआ था, शायद 140 के आसपास कट ऑफ थी शायद, मुझे याद भी नहीं है। तो मेरा कुछ उससे 10-5 नंबर एक्स्ट्रा थे, तो मुझे लगा था मैं तो बहुत खुश हो गया था, अरे मेरा CGL का प्री निकला है, मतलब पहला पहला था, तो पहले पहले में इंसान को ऐसा लगता है, क्योंकि मैं कोचिंग भी नहीं कर रहा था और मैंने देखा भी नहीं था क्या एटमॉस्फेयर है CGL में, बाहर कितना कॉम्पिटिशन है, तो मुझे पता नहीं लग पा रहा था। तो मैं बहुत खुश हो रहा था कि मेरा प्री निकला है। उसके बाद मेंस दिया मैंने राकेश यादव की 7300 यूज़ की थी उसके प्रीवियस ईयर के लिए, क्योंकि मैंने वो सुना था इधर उधर से। इंग्लिश के लिए मैंने इतना फोकस नहीं किया था, मैं न्यूज़पेपर पढ़ता था द हिंदू वगैरह के, तो इसलिए। और मेरा जैसे मैंने आपको बताया मेरा बैकग्राउंड भी CBSE से है, तो मेरे को इंग्लिश में इतनी प्रॉब्लम नहीं होती थी, तो मैंने दिया। और प्रीवियस ईयर में लगाए थे राकेश यादव के, तो जो 2017 का था वहाँ थोड़े ड्रास्टिक चेंज आ गया था, जो उसका था कि एकदम जो पैटर्न जो चल रहा था उससे बिल्कुल ही एडवांस क्वेश्चन के ऐसे क्वेश्चन डाले जो मैंने अटैम्प्ट ही नहीं किए थे, तो मैं वहाँ Exam में डायरेक्ट क्या अटैम्प्ट करता। तो मेरे फिर भी कैसे भी करके 145 के नंबर आए थे, और इंग्लिश में मेरे थोड़े ज़्यादा अच्छे नंबर आ गए थे 170 के आसपास, तो मैंने इतना लगाया नहीं था। और मेरे सबसे मॉक मैंने लगाया नहीं था, ये थोड़ी मेरा इशू था। और तो 17 में मेरा मेंस भी निकल गया और टीयर 3 में भी मेरे एवरेज नंबर आ गए थे 60 के आसपास। तो मुझे लग रहा था कि शायद इसमें कुछ मिल जाए, लेकिन जैसा बताया वो प्रोटेस्ट वगैरह चल रहा था और कट ऑफ भी एकदम ड्रास्टिकली बढ़ गई थी, तो मेरा फाइनल में रह गया था 2017 में। और थोड़ा मैं ओवर कॉन्फिडेंट था कि CGL तो कुछ भी नहीं है, मैं कर लूँगा ये, इसकी वजह से मेरा 17 तो रह ही गया इस वजह से।
कुछ बातें तो आपने बताई, जैसे ओवर कॉन्फिडेंट थे, मॉक नहीं लगाए।
हाँ हाँ
बाकी इसमें और जैसे आपको क्या लगता है, जैसे लगता है ना कि जब तीसरे अटैम्प्ट में जब भी आपका सिलेक्शन होता है फिर आप पीछे मुड़ के सोचते हो कि शायद ये चीज़ पहले कर लेते तो फर्स्ट अटैम्प्ट में हो जाता, क्योंकि बहुत सारे लोग फर्स्ट अटैम्प्ट में Crack करते हैं।
हाँ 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 जी हाँ जी जी हाँ हाँ
तो अभी आपको क्या लगता है कि अगर आपसे मैं पूछूं कि अगर पहला अटैम्प्ट ही होता आपका तो आप क्या क्या गलतियां नहीं करते, क्योंकि अभी तो आपको सारा कुछ पता है, तो जो नए एस्पिरेंट्स इस Exam को देंगे तो उनके लिए आपके क्या मैसेज होंगे कि वो गलतियाँ ना करें?
जी हाँ। सबसे पहला तो प्रीवियस ईयर को देखें, जैसे मैंने बताया था NDA के टाइम पे मैंने देखा था, NDA में पहले फेल हुआ था, तो मुझे ये पता चल गया था कि मैं प्रीवियस ईयर इंपॉर्टेंट है, मैं ये देखूं कि यूपीएससी पूछती क्या है NDA में। तो मैंने देखा कि साइंस का इतना पोर्शन है कि मैं जीएस क्वालिफाई कर सकता हूँ। सेम ऐसे ही मैंने CGL में देखा 17, जब अब जैसे आपने पूछा पहले क्या आप सोचते हैं, तो मैं अगर सोचूं तो मैंने रिवीजन नहीं करता था, और एक बार एक टॉपिक को लगाया, एक बार क्या अरे ये तो मेरा हो गया, परसेंटेज लगाया एक बार, अरे मुझे आ गया परसेंटेज के क्वेश्चन, क्योंकि उस टाइम पे परसेंटेज लगा रहे हैं सारे क्वेश्चन, तो धीरे धीरे करते चले जा रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि अरे सारे आते जा रहे हैं। लेकिन यही आप दूसरे तीसरे टॉपिक पर पहुंच जाएंगे तो जो पहले वाले टॉपिक हैं उनको भूल जाएंगे अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो। वो मेरी कमी थी, मैंने 17 में वो नहीं किया था। दूसरा मैंने मॉक तो एक भी नहीं लाया था, 17 में भी नहीं लाया था, 18 में भी फाइनल में आउट हुआ था, क्योंकि 17 का पेपर देख के डर गया था मैं इतना कि अरे ये तो बहुत ज़्यादा, तो मैं कैट की बुक जो आती है ना अरिहंत की, वो मैं लगाने लग गया था, और मॉक उस वहाँ ही नहीं लगाया था। और कैट की बुक में मैं एक एक घंटे में 10-10 क्वेश्चन कर पा रहा हूँ, फिर भी मैं लगा हुआ हूँ जब तक मेंस आ गया। पता लगा कि मैं मेंस में वहाँ जो 17 में 140 लाया था, मैं 120 लाया 18 में, जबकि उससे पेपर थोड़ा कंपेरेटिवली थोड़ा ईजी था, बस थोड़ा कैलकुलेशन ज़्यादा थी। तो मैं 18 में भी मैं ये सोचता था कि अगर मैं कैट की ना लगाता और मैं प्रीवियस ईयर फॉलो करता, ऐसे करता चला आ रहा था यूपीएससी के टाइम पे, और मॉक लगाता, तो मैं 18 में ही दिल्ली या यूपी मिल गया होता मुझे एक्साइज।
ओके, अभी जो नए एस्पिरेंट्स इस तैयारी में आना चाह रहे हैं तो उनको अभी शुरुआत ही करनी है, उन्होंने बस सिर्फ सोचा है कि मुझे भी एक्साइज इंस्पेक्टर या इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनना है, सिर्फ शुरुआत करनी है। तो आपको क्या लगता है कि उनको किस तरीके से शुरुआत करनी है, शुरुआती क्या क्या चीज़ें उनको ध्यान में रखनी है? जैसे बुक लिस्ट, बहुत सारे बहुत ज़्यादा बुक खरीद लेते हैं, एक एक सब्जेक्ट की दो दो बुक खरीद कर लेते हैं, फिर पढ़ाई नहीं हो पाती। ऐसी कुछ बातें हैं कि शुरुआत कैसे करें, शुरुआत की दौर में क्या तैयारी होनी चाहिए?
जी मेरा तो ये मानना है कि ज़्यादा बुक लेने से अच्छा एक ही बुक का मल्टीपल टाइम रिवीजन करें। जैसा कि मैंने बताया पहले मैं वही करता था कि बुक तो ले ली मैंने, राकेश यादव भी ले ली, किरण भी ले ली, लेकिन उनको एक बार लगा के मैं ये आपको ऐसा फील कर हो रहा है कि अरे मेरी तो पूरी प्रिपरेशन है, जबकि ऐसा नहीं होता। जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे तब तक वो हो ही नहीं सकता कि आप उस क्वेश्चन को आप Exam टाइम में उस कम जितना टाइम आपको दिया गया उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएँ। मैथ्स में जो होता था, जो अभी तक पैटर्न चला आ रहा था, अब तो थोड़ा चेंज हो गया, जैसे ये आपको पता ही है 2022 से थोड़ा मैथ्स का वेटेज कम हो गया और रीजनिंग आ गई है मेन्स में। तो वो मेरे को थोड़ा लगा कि अगर मैं मॉक लगाता और मल्टीपल टाइम रिवीजन करता तो मैं शायद 17-18 से ही जॉब लेके सेटल हो गया होता। मैं शायद CPO में भी नहीं जा पाता अगर 17-18 में मिल जाता तो, क्योंकि मैं CPO से जो सेलेक्ट हुआ था वो भी 2018 CPO से हुआ था, जो मेरे को सशस्त्र सीमा बल में सब इंस्पेक्टर की पोस्ट मिली थी।
अभी जैसा कि अभी आपकी ट्रेनिंग चल रही है एक्साइज इंस्पेक्टर, तो ट्रेनिंग के बारे में थोड़ा बताओ, कैसा यहाँ पे माहौल है, क्या रूटीन रहता है, कैसा लग रहा है आपको?
देखो रूटीन तो यहाँ थोड़ा इस बार थोड़ा चेंज कर दिया है, क्या सुबह पीटी जाना पड़ रहा। पहले जो होता था कि हम बाहर रहते थे, इस बार तो हॉस्टल फैसिलिटीज़ जो है इसने नासिर ने प्रोवाइड कराई है। तो यहाँ पर तो सारे पूरा का पूरा बैच जब साथ आ रहा है तो एक अलग ही एटमॉस्फेयर है यहाँ पर, तो अलग ही फील आ रही है कि हाँ थोड़ा हॉस्टल लाइफ जीने को मिल रही है एक तरीके से। सुबह पीटी उठना मन नहीं करता है फिर भी उठ के जाना पड़ रहा है, एक तो वो, और दूसरा फिर क्लासेस में अपना प्रोटोकॉल ऑफिसर वगैरह बनते हैं हम, स्टेज पे जाके अपना स्टेज फियर भी दूर हो रहा है हमारा, वहाँ पे स्टेज फियर दूर हो रहा है, उससे वहाँ पहुँच कर ना स्टेज पे हमें स्पीच देनी पड़ रही है जो कभी किया नहीं, क्योंकि हमें ऐसा एटमॉस्फेयर मिला ही नहीं अपने कॉलेज वगैरह में कि हम स्टेज फियर दूर कर सकें। तो एक वो, दूसरा यहाँ पर काफ़ी अच्छे अच्छे लोग जो मतलब हमसे भी ज़्यादा मतलब एजुकेटेड है, बीटेक वगैरह किए हुए हैं, तो उनसे मिलने, उनका थिंकिंग हम मैच कर पाते हैं कि यार ये हाँ इससे ये सीखने को मिल रहा है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर मतलब एक ऐसा फील हो रहा है कि यार हाँ कुछ अच्छे लोगों के साथ हम बैठे हुए हैं, अभी तक घर में ही बंद थे तो वहाँ से बाहर निकल के यहाँ आ रहे हैं तो एक अच्छा फील आ रहा है।
बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और एंजॉय भी आप कर रहे हैं।
जी हाँ,
ओके, अभी जैसे यूनिफॉर्म की बात करें, आपने पहले जब सब इंस्पेक्टर थे तो वहाँ की यूनिफॉर्म भी आपने पहने होगी, उसमें भी स्टार होंगे, है ना?
जी हाँ, जी हाँ।
अभी आप एक्साइज इंस्पेक्टर की जब यूनिफॉर्म पहनते हो तो उसमें भी 3-3 स्टार है गोल्डन कलर के, तो अभी क्या फील होता है कि कौन सी वर्दी आपको अच्छी लग रही थी, कौन सी वर्दी में आपका अच्छा फोटो आया है?
ये देखिए जो आर्मी की कैमोफ्लाज यूनिफॉर्म होती है उसके आगे तो सभी फीकी पड़ जाती हैं अगर वो आप देखेंगे तो, क्योंकि जो कैमोफ्लाज आर्मी की यूनिफॉर्म तो एक अलग ही फील देती है आपको कि हाँ आप कुछ कर रहे हैं। लेकिन एक पुलिस की यूनिफॉर्म होती है उसका रोल अलग है और उसका रोल अलग है। हम कंपेयर करेंगे यूनिफॉर्म में कंपेयर नहीं है, एक जो यूनिफॉर्म होती है रेस्पॉन्सिबिलिटी प्रोवाइड कराती है। वहाँ मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी बॉर्डर सिक्योरिटी की थी और यहाँ मेरी यहाँ टैक्स इवेजन को लेकर है, तो दोनों में मुझे फील तो वही आता है कि मैं देश के लिए कुछ कर रहा हूँ। तो ऐसा नहीं है कि उसके लिए कुछ अलग था और इसके लिए अलग है, मेरे दोनों में ही मेरे को हाँ लगता है कि, और मैंने यूनिफॉर्म भी इसीलिए चूज़ की क्योंकि मैंने आपको बताया शुरू से मेरा जो <laughs> यूनिफॉर्म था मेरा, तो मेरे को यूनिफॉर्म चाहिए थी तो इसीलिए मैंने एक्साइज लिया, वरना मेरे को डीए भी मिल रहा था और भी मिल रहे थे, पर मेरे को एक्साइज चाहिए था।
ओके, जब एक्साइज इंस्पेक्टर की यूनिफॉर्म पहन के आप अपने माता पिता के सामने गए या फिर फोटो आपने डाला तो लोगों के क्या रिएक्शन थे सोशल मीडिया पे या फिर फ्रेंड्स के फ़ोन आए, कैसा लोगों का रिएक्शन मिला आपको?
देखिए अभी तक तो ऐसा सौभाग्य मेरे को प्राप्त नहीं हुआ कि मैं घर जा पाऊँ यूनिफॉर्म पहन के, क्योंकि जब मैंने ज्वाइन किया तो उसके बाद यूनिफॉर्म का ऐसा पता नहीं था कि हमारी ट्रेनिंग आई जाएगी, तो मैंने यूनिफॉर्म सिलवाई नहीं, और अर्जेंट में फिर सिलवाई तो फिर यहाँ पे ट्रेनिंग के बाद मैं घर पर जा नहीं पाया कि रिएक्शन में ले पाऊँ। तो इसका पर मैंने खुद पहना और फोटो भेजा घर पर, तो घर का एक अलग ही रिएक्शन था कि अरे बहुत अच्छा लग रहा है <laughs> आइए घर पर आना। हाँ तो ये था।
अभी लास्ट में जो भी लड़के तैयारी कर रहे हैं या फिर लड़कियां भी देख रही हैं, SSC हो गया फिर गवर्नमेंट एग्जाम का उनका सपना है, तो उनके लिए फाइनल मैसेज आपके क्या होंगे, चाहे वो मोटिवेशनल पर्पज से हो या फिर आपने इतना कुछ एक्सपीरियंस कर रखा है तो वहाँ से आप कुछ बताना चाह रहे हो, या फिर मैं कुछ पूछना भूल गया हूँ, आपको लगता है कि ये चीज़ें बताना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लास्ट में क्या आप मैसेज दोगे?
देखिए, मैसेज तो मैं ये देना चाहूँगा कि सबसे पहले तो यही होता है कि आप अपने वीकनेसेस को पहचानिए क्या है आपकी। जैसे मान के चलो कुछ स्ट्रॉन्ग एरिया है आपका, जैसे मैंने CGL के टाइम पे मुझे पता था कि मेरे को मैथ्स पे ज़्यादा फोकस करना है एज़ कम्पेयर टू इंग्लिश, क्योंकि मैं द हिंदू वगैरह पढ़ता ही था अपना, और मेरे सारी जो रीडिंग होती थी वो पूरी इंग्लिश में होती थी टोटली। तो मैं इंग्लिश के लिए मान के चलिए मैं हफ्ते में एक मॉक ला लेता, दो मॉक अपने चेक करने के लिए कि मेरा कहाँ तक है। तो मैं इंग्लिश को इतना ज़्यादा टाइम दे के मैथ्स को ज़्यादा टाइम देता था कि मुझे पता था कि मैथ्स में मेरे को टाइम एक्यूरेसी के साथ मुझे मैनेज करना है। तो और 19 में भी मेरे साथ यही हुआ कि एंड में 10 मिनट में मेरे को नर्वस हो गया मैं। तो आप ये सोचिए मैंने 100 से ज़्यादा मॉक लाए तो उसके बाद भी मैं एंड के 10 मिनट में नर्वस हो गया, मैं स्कोर और अच्छा कर सकता था, वो ना हो पाया, पर कोई नहीं, पर मेरे को जॉब मिली, जो मेरी ड्रीम पोस्ट थी वो मुझे मिल गई। लेकिन मेरा मैसेज ये है कि मल्टीपल टाइम रिवीजन करें, एक ही आप बार बार सोर्स के मतलब ऐसा होता है ना कि ये सोर्स मिल गया इसके पीछे मैं इसको कवर करूँ इसको कवर करूँ, वो ना करके आप प्रीवियस ईयर को मल्टीपल टाइम रिवीजन करिए। दूसरा मॉक बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी किसी भी एग्जाम के लिए, तो वो मॉक को जितना हो सके आप उतने टाइम लगाइए, उसको एनालिसिस करिए, जो भी आपको उससे सीखिए कि हाँ मैंने यहाँ गलती की, उस टॉपिक को फिर आप दोबारा पढ़िए या फिर दोबारा उसके प्रैक्टिस लगाइए। तो ऐसे करके आप थोड़ा इंप्रूव कर पाएंगे और आप देखेंगे कि आप सक्सेस बहुत जल्दी प्राप्त करेंगे।
Thank you so much Yogesh भाई, काफ़ी अच्छा लगा आपसे बात करके। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जिस तरीके से योगेश भाई ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया, बताया कि SSC को छोड़ के क्यों यहाँ पर आए, सॉरी बताया कि जो फोर्स में उन्होंने सब इंस्पेक्टर की पोस्ट ले रखी थी उसको छोड़ के क्यों यहाँ पर आए, और एक्साइज से उनका इतना प्यार क्यों है, वर्दी के बारे में थोड़ा बहुत बताया, मोटिवेशन दिया आपको। तो ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपने अभी तक हमारा दूसरा channel SSC CGL motivationfactory को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको जरूर कर लें, क्योंकि वहाँ पर जितने भी SSC CGL topper से मिल रहे हैं उनकी डिटेल स्ट्रेटजी हम शेयर करते हैं, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी वीडियोज़ के बारे में आप हमें क्या फीडबैक देना चाहते हो, वीडियो अच्छे लगते हैं कैसे लगते हैं, उनके बारे में आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए thank you so much, bye bye and take care.